जयपुर की शाहपुरा विधानसभा सीट से साल 2008 में कांग्रेस पार्टी से बगावत कर विधायक बने आलोक बेनीवाल मिजोरम, त्रिपुरा और गुजरात की पूर्व राज्यपाल कमला बेनीवाल के बेटे हैं। आलोक बेनीवाल चर्चा में भी कमला बेनीवाल के कारण ही रहे हैं। साल 2008 से अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत करने वाले आलोक बेनीवाल अपने राजनीतिक जीवन का पहला और दूसरा चुनाव लगातार हारे हैं। शाहपुरा विधानसभा सीट पहले बेराट विधानसभा सीट का ही भाग थी, लेकिन साल 2008 में इस सीट का विभाजन हुआ और यहां से दो विधानसभा सीट बनी, विराटनगर विधानसभा और शाहपुरा विधानसभा। कमला बेनीवाल की सिफारिश पर साल 2008 में शाहपुरा विधानसभा सीट से आलोक बेनीवाल को कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार बनाया गया, लेकिन उस समय कांग्रेस की लहर के बावजूद आलोक बेनीवाल भाजपा के राव राजेंद्र सिंह से चुनाव हार गए। 2008 के बाद फिर 2013 में कांग्रेस की तरफ से प्रत्याशी बनाए गए, लेकिन मोदी लहर के कारण फिर भाजपा के राव राजेंद्र सिंह से चुनाव हार गए। लगातार दो विधानसभा चुनाव हारने के कारण कमला बेनीवाल अपनी राजनीतिक विरासत और अपने बेटे आलोक बेनीवाल के राजनीतिक भविष्य को लेकर चिंतित थी। अब 2018 का विधानसभा चुनाव होना था। भाजपा ने फिर से शाहपुरा विधानसभा सीट पर अपना दबदबा लगातार कायम करने वाले राव राजेंद्र सिंह को फिर से उम्मीदवार बना दिया और कांग्रेस अपनी लगातार हार के कारण आलोक बेनीवाल का इस बार पत्ता काटना चाहती थी। बेनीवाल की जगह कांग्रेस ने इस बार राजस्थान यूनिवर्सिटी की राजनीति से निकल कर आए मनीष यादव पर अपना दांव खेला। अपनी राजनीतिक विरासत छीनती देख कमला बेनीवाल ने आलोक बेनीवाल को निर्दलीय पर्चा भरवा दिया और घर घर चुनाव प्रचार में जुट गई। लगातार चुनावी हार के कारण लोगों की सहानुभूति भी आलोक बेनीवाल को मिल रही थी, जिसके चलते जब चुनाव परिणाम आए तो दो बार कांग्रेस की टिकट से चुनाव हार चुके आलोक बेनीवाल इस बार निर्दलीय के रूप में चुनाव जीत गए और चुनाव जीतने के बाद फिर से कांग्रेस का दामन थाम लिया।